Hello friends, welcome to my channel Neha ki cooking. Friends, आज हम आप लोगों के साथ बहुत ही टेस्टी और यमी रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जो कि सबकी फेवरेट होती है, छोले की रेसिपी। ये जो छोले मैं अपने घर पे बनाती हूँ, इसको थोड़े से डिफरेंट तरीके से बनाती हूँ। जैसा कि मैं इसमें थोड़े से पनीर डाल के बनाती हूँ तो इसका जो टेस्ट होता है वो बहुत ही अच्छा लगता है खाने में और इसका टेस्ट जो है छोले की अपेक्षा दोगुना बढ़ जाता है। तो यहाँ पर हमने लगभग डेढ़ कटोरी छोले को रात भर भिगो कर रख लिया था। इसको हम उबाल लेंगे। इसको तीन से चार सीटी देकर हम उबालेंगे और यहाँ पर कुछ जैसे हरी मिर्च दो प्याज, अदरक, लहसुन, हर सब कुछ हमने काट के, के ले लिया है। और सबको हम ग्राइंडर में बहुत ही थोड़ा सा दरदरा इसका जो पेस्ट है वो बनाएँगे। तो यहाँ पर हमने मिक्सी में सबको ले लिया है और इसमें देखिए हमने अदरक भी काट करके डाल दिया है। सबको हमें एक एक साथ ही पीसना है और थोड़ा सा दरदरा पीसना है। तो यहाँ पर हमने इसको जो है कि पीस लिया है। अब हम यहाँ पर पनीर डालेंगे इसमें। तो यहाँ पर हमने जो पनीर है वो भी हमने घर पे ही फाड़ी है। तो घर की जो पनीर होती है ये खाने में टेस्टी लगते ही हैं। थोड़ा सा हमें इसको क्या करना है कि छोटे छोटे पीसेस इसके कट करने हैं। तो ये बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगते हैं खाने में। आप चाहे तो पनीर को हल्का सा फ्राई कर सकते हैं या फिर आप चाहे तो ऐसे ही आ, सिर्फ ऐसे ही कट करके आप पनीर में छोले में डाल दीजिए। तो ये जो पनीर है आपके ये बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगेंगे, टेस्टी लगेंगे खाने में। तो मैं मैं तो इसमें हल्का सा तल देती हूँ, हल्का सा एकदम फ्राई करती हूँ। तो तो भी ये बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनते हैं। तो यहाँ पर हमने इस तरीके से इसको काट लिया है। उसके बाद हम इसमें एक कढ़ाई लेंगे। कढ़ाई में हम सरसों का तेल डालेंगे और इसको हम गर्म होने के लिए रख देंगे। तो जब हमारा तेल गर्म हो जाता है तो हम इसमें जो पनीर है उसको हम पहले फ्राई कर लेंगे। तो दोस्तों मेरा तेल यहाँ पे गर्म हो रहा है। अगर आप लोगों को मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। यहाँ पर पनीर को हमने तल के निकाल लिया है। इसको बहुत हल्का ही तलना है, इसको गोल्डन नहीं करना है, बहुत ही हल्का तलना है। उसके बाद हम इसमें जो प्याज, एक प्याज हमने तड़के के लिए काट के रखा था उसको हम इसका तड़का देंगे। और यहाँ पर हमारा जो जो मतलब क्या बोलते हैं, चना है, काबुली चना है, ये थोड़ा सा मतलब उबल गया है। हम यहाँ पर चेक करेंगे तो देख सकते हैं ये एकदम अच्छी तरीके से उबल गया है। और इसको हम निकाल लेंगे एक बर्तन में।
आप चाहें तो इसको कुकर में भी बना सकते हैं। आप चाहें तो यहाँ पर हमने पहले से चना को उबाल लिया है और उसके बाद यहाँ पर हमारा जो तड़का है प्याज का, वो अच्छी तरीके से पक गया है। तो अब हमने इसमें जो इसका पेस्ट बनाया था अदरक, लहसुन, हरी मिर्च का, वो डालेंगे और इसको अच्छी तरीके से भून लेंगे। आप एक बार इस तरीके से ज़रूर ट्राई करिए। आपकी जो ये छोले की रेसिपी होती है, जो काबुली चने की छोले होते हैं, इसकी जो रेसिपी होती है, ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है इस तरीके से बनाने से और मेहनत भी कम लगती है, समय भी कम लगता है और बहुत ही आसान तरीके से ये बन भी जाते हैं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमारा जो आ, मसाला है वो मतलब पक रहा है। इसमें हम सूखे मसाले जब ये पक जाएगा तब हम इसमें सूखे मसाले ऐड करेंगे। लगभग हमारे जो ये मसाले हैं ये पक चुके हैं। अब हम इसमें सूखे मसाले डालेंगे। इसमें हमने लगभग दो चम्मच इसमें धनिया पाउडर डाला है। आधा चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा हम इसमें गरम मसाले डालेंगे और दो चम्मच हमने इसमें छोले मसाले, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च का पाउडर, आधा चम्मच और स्वाद के अनुसार नमक डालकर हम इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हम इसमें हल्का सा पानी डालेंगे और इसका जो आ, मसाला है इसको हम पकाएँगे। मीडियम फ्लेम पर हमें इसको पकाना है। थोड़ी देर में ही ये अच्छी तरीके से पक जाता है। जब हमारे मसाले इस तरीके से पक जाएँगे और अपना तेल छोड़ने लगेंगे तो समझ लीजिए कि जो मसाले हैं वो पक चुके हैं और इसमें हमने पनीर को डाल लेना है। जो हमने पनीर को फ्राई करके रखा था उसको डाल देंगे और जो काबुली चना को हमने उबाल करके लिया था उसको भी इसमें हम ऐड करेंगे और डालकर हमें इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। इसके बाद हम इसको पकने के लिए पानी डाल देंगे। लगभग इसमें हम डेढ़ गिलास पानी डालेंगे और डालकर हम इसमें ढक के इसको पकाना है। जब ये चना हल्का सा पक के मतलब हल्का सा गल जाता है तो समझ लीजिए कि जो हमारे छोले हैं ये बिल्कुल रेडी हो गए हैं। तो यहाँ पर हमने इसमें टमाटर भी डाल दिया है। इसको अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और इसको हम ढककर पकने के लिए छोड़ देंगे। लगभग थोड़ी देर पकने के बाद हमारा जो ये छोला है ये पक के रेडी हो गया है और ये खाने के लिए आप सर्व करने के लिए इसको निकाल सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बने थे। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें।